Very very good evening to all my dear exam fighter family member. आप सबों का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने मनपसंद channel exam fighter number one पर। साथियों, जहां पर हम लोग जेएसएससी सीजीएल 2022 की वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं और इस वैकेंसी के जो सिलेबस का पेपर थर्ड जीएस सेक्शन हम लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं, जहां पे प्रतिदिन करेंट अफेयर्स और इंडियन पॉलिटी दो क्लासेस आपको प्रतिदिन मिल रही है इवनिंग 5 टू 7 पीएम के बीच। इसके साथ ही क्लासेस के बाद आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी, जिस विषय की क्लास होती है उसके अकॉर्डिंग मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी आपको अवेलेबल कराया जाता है। तो पिछले क्लास में हम लोगों ने भारतीय संविधान की प्रस्तावना के बारे में पढ़ा है और प्रस्तावना से संबंधित सभी प्रकार के एमसीक्यू को हम लोगों ने कवर कर लिया था। और अगर जो नए हैं तो आप हमारे चैनल के प्ले लिस्ट में जाएं, वहां आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे। जेएसएससी सीजीएल करंट अफेयर्स का अलग सेक्शन है, जेएसएससी सीजीएल इंडियन पॉलिटी का अलग सेक्शन है, JSSC CGL MCQ of Indian polity वो अलग सेक्शन है। आप वहां से सारे वीडियोज को देख सकते हैं और अपनी जानकारी में वृद्धि कर सकते हैं। तो चलिए आज के क्लास को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि पिछले क्लास में कहा मैंने, और संविधान सभा के द्वारा जो संविधान पारित किया गया था उसमें कुल 22 भाग थे और तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और 8 अनुसूचियां थी। मीन्स हमारे संविधान में 22 भाग, 22 भाग मीन्स 22 चैप्टर उसको आप मान सकते हैं। मीन्स हमारे संविधान में 22 भाग हैं, तो हम लोग सभी भागों का अध्ययन करने वाले हैं। तो इन्हीं में से 22 भाग में से आज हम लोग पढ़ने वाले हैं भाग 2, जो एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। भाग 1 एग्जाम के दृष्टिकोण से ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, इसलिए उसको हम लोग नहीं कर रहे हैं। बस आप इतने जान लीजिए, भाग 1 में हमारे राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की सूची दी गई है। अगर आपसे ये पूछा जाए केंद्र शासित प्रदेशों और भारत के सभी राज्यों की सूची कहाँ है, तो वो भाग 1 में है। तो वो बस एक ही लाइन में उसका ऑब्जेक्टिव आता है और उसी तरह के पूछे जाते हैं प्रश्न, तो वो इतना इंपॉर्टेंट। लेकिन भाग 2, संविधान का भाग 2 आज हम लोग पढ़ेंगे, जो कि नागरिकता से संबंधित है, सिटीजनशिप से संबंधित है और ये एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसीलिए आज हम लोग इसी की पढ़ाई करेंगे, नागरिकता, भारतीय संविधान में नागरिकता के संबंध में क्या-क्या प्रावधान दिए गए हैं। तो सबसे पहला प्रश्न यहीं से बनता है, भारतीय संविधान में नागरिकता संबंधी प्रावधान संविधान के किस भाग में है? तो वो भाग 2 में है। भाग 2 में किन अनुच्छेदों में है? तो अनुच्छेद 5 से 11 तक। जैसा कि हम लोग जान रहे हैं, भारतीय संविधान में टोटल कितने अनुच्छेद थे जब बने, तो 395, 395 आर्टिकल्स हैं। तो इन्हीं 395 आर्टिकल में से हम लोग आज 5 से 11 तक के बारे में पढ़ेंगे। 5 से 11 जो कि नागरिकता से संबंधित है।
Article five to eleven, article five to eleven ये वाला जो है ये नागरिकता से संबंधित है। इन्हीं एक एक आर्टिकल को फिर फाइव को पढ़ेंगे, फाइव में क्या है, फिर सिक्स में क्या है, सेवन में क्या है, ऐसे एट में क्या है, नाइन में क्या है, टेन में, एलेवन में। तो जितने भी आर्टिकल है यहाँ पे इन सभी आर्टिकल्स को पढ़ेंगे और सभी आर्टिकल किससे संबंधित है? नागरिकता से, भारतीय संविधान की नागरिकता से। तो हम लोग इन आर्टिकल पे जाएंगे, इनके बारे में डिस्कशन करेंगे। इसके पहले हमें यह जानना होगा नागरिक और नागरिकता क्या होता है। तो किसी भी देश में रहने वाले लोगों को नागरिक कहा जाता है जिन्हें कुछ विशेष अधिकार दिए जाते हैं। देश में तो बहुत सारे लोग रहते हैं, कुछ विदेशी भी आके यहाँ पे चार दिन के लिए टूरिस्ट के रूप में आ सकते हैं, दस दिन के लिए आ सकते हैं, घूम सकते हैं या कोई इलाज के लिए आ सकते हैं। तो बहुत तरह के लोग भारत में हैं, लेकिन वो नागरिक नहीं होंगे। भारतीय संविधान के अनुसार कुछ लोगों को जो यहाँ के मूल लोग होते हैं उन्हें कुछ विशेष अधिकार मिले होते हैं जो कि विदेशियों को प्रदान नहीं की जाते। तो इन्हीं अधिकार युक्त लोगों के समूह को नागरिक कहा जाता है। अब उसे क्या क्या अधिकार मिलते हैं? जैसे जो भारतीय नागरिक हैं उसे हमारे देश में कुछ महत्वपूर्ण पदों जैसे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल, सुप्रीम कोर्ट का जज, हाई कोर्ट का जज, इन सारे बड़े-बड़े पदों पर भी नियुक्त होने का अधिकार है। इसके साथ ही उसे एमपी बनने का अधिकार है, एमएलए बनने का अधिकार है, वोटिंग करने का अधिकार है, कोई भी नौकरी प्राप्त करने का अधिकार है नागरिकों को, जबकि गैर नागरिकों को नहीं है। तो नागरिक वैसे अधिकार युक्त लोगों को कहते हैं जिन्हें ये सारे अधिकार मिले होते हैं, इन्हें ये सारे अधिकार मिले हैं, जबकि ये विदेशियों या गैर नागरिकों को नहीं मिले होते हैं। तो नागरिक समझ गए किसे नागरिक कहते हैं। और नागरिकता, अब इसी नागरिक कौन-कौन नागरिक होंगे, भारत के नागरिक कितने के माना जाए? जब संविधान लागू हुआ तो ये समस्या थी कि भारत के नागरिक किसे माना जाएगा। तो ये नागरिक के संबंधित जो भी विधि विधान संविधान में दिए गए हैं उसे ही नागरिकता संबंधी प्रावधान हम लोग कहते हैं, नागरिकता कहते हैं। तो इसी सिलसिले में भारतीय संविधान में अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक कुल जो ये आर्टिकल है पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, मीन सेवन आर्टिकल है, कुल सेवन आर्टिकल है। यहाँ पे आपको नागरिक, ये भी क्वेश्चन पूछा सकता है, नागरिकता से संबंधित कुल कितने अनुच्छेद संविधान में है? तो सात, सात अनुच्छेद हैं। और एक चीज़ हमें आगे बढ़ने से पहले जानना होगा कि भारत में जो नागरिकता है, जो सिटीजनशिप है, वो किस प्रकार की है? वो एकल नागरिकता है। एकल नागरिकता, नागरिकता भारत में कैसी है?
सिंगल, सिंगल सिटीजनशिप, एकल नागरिकता जिसको हम लोग सिंगल सिटीजनशिप कहते हैं। एक इसको एक हरी नागरिकता भी बोलते हैं। कहीं कहीं आपको एक हरी भी मिलेगा, एक हरी नागरिकता मीन्स आपको भारत में एक ही नागरिकता है, भारतीय, भारतीय नागरिकता। कभी हम झारखंड में रह रहे हैं तो हमें कभी झारखंड की अलग नागरिकता नहीं मिलेगी, बिहार की अलग नागरिकता नहीं, जबकि अमेरिका में दोहरी नागरिकता है। अमेरिका में एक तो उसे यूएसए की नागरिकता प्राप्त है अमेरिका की, इसके साथ ही अगर वो कैलिफोर्निया स्टेट में रहता है तो उसे कैलिफोर्निया स्टेट का अलग से नागरिकता मिलता है, वहाँ पे दोहरी नागरिकता है। अमेरिका में, यूएसए में दोहरी नागरिकता है, वहाँ पे डुअल सिटीजनशिप है, डुअल सिटीजनशिप डुअल है। जबकि ब्रिटेन या इंग्लैंड, इंग्लैंड में सिंगल सिटीजनशिप है, तो भारत में भी सिंगल सिटीजनशिप है। तो भारत में जो नागरिकता का प्रावधान लिया गया है वो इंग्लैंड से लिया गया या ब्रिटेन से लिया गया, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। भारत में जो नागरिकता से संबंधित प्रावधान है उसे कहाँ से लिया गया है, तो उसे इंग्लैंड से लिया गया है। और यूएसए में, यूएसए से नहीं, क्योंकि वहाँ दोहरी नागरिकता है। राइट आंसर इसका इंग्लैंड होगा। हमारे देश में एक स्टेट था जम्मू एंड कश्मीर जहाँ दोहरी नागरिकता थी, जम्मू एंड कश्मीर जहाँ दोहरी नागरिकता थी, लेकिन इसे भी आर्टिकल तीन थ्री सिक्सटी को जब से हटा दिया गया है तो यहाँ भी खत्म हो गया है, क्योंकि जम्मू कश्मीर के लोगों के पास दो नागरिकता थी, एक, एक भारत का, दूसरा जम्मू कश्मीर का। लेकिन आर्टिकल 360 के हटने के बाद यहाँ भी दोहरी नागरिकता खत्म हो गई है। अब पूरे भारत में, पूरे जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी तक एकल नागरिकता है। तो भारत में नागरिकता कैसी है, एकल नागरिकता या एक हरी, एक हरी नागरिकता है। और ये कहाँ से लिया गया है, तो ब्रिटेन से लिया गया। यहाँ से दो क्वेश्चन बनते हैं, वो हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। अब हम लोग एक एक करके जितने भी आर्टिकल हैं नागरिकता से संबंधित, उन्हें एक एक आर्टिकल को हम लोग डिस्कस करेंगे कि किस आर्टिकल में क्या प्रोविजंस है। और जब हम लोग डिस्कस कर लेंगे इसके बाद आपको एक नोट्स का भी वीडियो प्ले करा देंगे। आप उस नोट्स को आराम से धीरे-धीरे इसको स्टॉप करके, पॉज करके स्टडी कर सकते हैं। अगर आपको कोई समझने में दिक्कत हो तो वो डिटेल में नोट्स आपको भी ये वीडियो में प्ले कर दिया जाएगा और मैं उसे एक बार रीड भी कर दूंगा आपके सामने, और जो टिपिकल वर्ड मिलेगा उसे क्लियर भी कर दूंगा। तो आर्टिकल 5 जो है इसके बारे में हम लोग जानते हैं। आर्टिकल 5 क्या कहता है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 5 क्या कहता है। इसमें संविधान जब लागू हुआ, संविधान जब लागू हुआ यानी संविधान लागू कब हुआ, 26 जनवरी 1950। उस समय भारत का नागरिक किसे माना जाएगा। संविधान जब लागू हुआ उस समय भारत का नागरिक किसे माना जाएगा, इसके संबंध में प्रावधान है आर्टिकल 5 में। संविधान के प्रारंभ में किसे माना जाएगा भारतीय और किसे माना जाएगा भारतीय नागरिक, तो इसके संबंध में प्रावधान आर्टिकल 5 में दिया गया। इसमें तीन कंडीशन दिया था, तीन कंडीशन दिया गया है। पहला कहा कि जिसका जन्म भारत में हुआ है, जन्म, जिसका जन्म भारत में हुआ है उसे भारत का नागरिक माना जाएगा। दूसरा कंडीशन पेरेंट्स, अगर किसी का जन्म भारत में नहीं हुआ है और अगर उसका पेरेंट्स का जन्म भारत में हुआ है तो उसे भी भारतीय नागरिक माना जाएगा। और तीसरा कंडीशन था, अगर उनका जन्म भी भारत में नहीं हुआ है, उनके पेरेंट्स का भी नहीं हुआ है, लेकिन वो संविधान लागू होने से पाँच साल पहले से, पाँच साल पहले से अगर भारत में रह रहा हो, यानी 1945 से, यानी 1945 से अगर वो भारत में रह रहा हो तो उसे भी भारतीय नागरिक माना जाएगा। ये तीन कंडीशन, जरूरी नहीं था कि उसे तीनों कंडीशन फुलफिल करना हो, इन तीनों में से कोई भी एक, इन तीनों में से कोई भी एक कंडीशन, या तो उसका जन्म भारत में हुआ हो, या तो उसका जन्म भारत में हुआ हो, या उसके माता-पिता का जन्म भारत में हुआ हो, या वह संविधान लागू होने के लागू होने के पाँच साल पहले से भारत में अस्थायी रूप से निवास कर रहे हो। पाँच साल पहले से, पाँच साल पहले से, इन से कोई भी जो एक शर्त पूरा करता है उसे भारतीय नागरिक माना जाएगा, ऐसा आर्टिकल पाँच में कहा गया है। तो बिल्कुल क्लियर है। आर्टिकल पाँच क्या है? संविधान लागू होने के समय यानी प्रारंभ में भारतीय नागरिक किसे माना जाएगा, इससे संबंधित प्रावधान किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद पाँच में, आर्टिकल पाँच में। आपसे अगर ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, संविधान जब लागू हुआ या प्रारंभ में भारतीय नागरिक किसे माना जाएगा, इससे संबंधित प्रावधान कहाँ है? तो अनुच्छेद पाँच में है। वहाँ पे कितने तरह के शर्त दिए गए हैं? तीन तरह के। कौन कौन से तीन शर्त हैं? पहला, उनका जन्म भारत में हो, अगर ये शर्त पूरा नहीं कर पाता है, या तो उसके माता या पिता में से किसी एक का जन्म भारत में हुआ हो, अगर ये भी नहीं है तो पाँच साल संविधान लागू होने के पाँच साल पहले से यानी उन्नीस सौ पैंतालीस से वो भारत में रह रहा हो। इन तीनों में से कोई भी एक शर्त अगर वो पूरा करता है, कोई भी एक शर्त, तो उसे भारत का नागरिक माना जाएगा। तो अनुच्छेद पाँच क्लियर हो गया। अब बढ़ते हैं अनुच्छेद छह की ओर। अनुच्छेद छह और सात को हम लोग एक साथ पढ़ेंगे। अनुच्छेद छह और सात को हम लोग एक साथ ही पढ़ेंगे। अनुच्छेद छह में कहा गया है कि उस दौर में, थोड़ा हम लोग हिस्ट्री पे जाएंगे, जब भारत का विभाजन हुआ तो बहुत ही उथल-पुथल स्थिति थी। कुछ जो मुस्लिम थे उसे लगता था हम पाकिस्तान में जाके सेफ रहेंगे, तो वो पाकिस्तान चले गए। और पाकिस्तान क्षेत्र में जो हिंदू थे उसे लगता था हम हिंदुस्तान में सेफ रहेंगे, भारत में सेफ रहेंगे, तो भारत आने लगे। एक तरह से लोगों का इधर से उधर आना जाना चालू हो गया था, बहुत ही ज़्यादा हो रहा था। पाकिस्तान जा रहे थे भारत के कुछ लोग, कुछ लोग पाकिस्तान से भारत आ रहे थे। इसी क्रम में भारत सरकार ने आखिर नागरिक किसे मानेंगे, उसके लिए एक कट ऑफ डेट रखा। वो कट ऑफ डेट था 19 जुलाई 1948। इसमें प्रावधान किया गया कि पाकिस्तान से जो भारत आएंगे उनके लिए नागरिकता उन्हें कैसे मिलेगी, इसके लिए एक नियम बनाया गया। ठीक है, और ये था कि पाकिस्तान, इंडिया से पाकिस्तान, ये था पाकिस्तान से भारत आने वाले, और कुछ लोग तो इंडिया से भी पाकिस्तान गए थे, भारत से भी पाकिस्तान गए थे, इंडिया से भी पाकिस्तान गए थे, तो इनके लिए आर्टिकल सेवन है। आर्टिकल सिक्स किसके लिए है? जो पाकिस्तान से भारत आए, और आर्टिकल सेवन किससे हैं? जो इंडिया से, इंडिया से पाकिस्तान गए, और दोनों के लिए अलग-अलग कट ऑफ डेट दिया गया। तो हम लोग आर्टिकल सिक्स को डिस्कस करते हैं। तो याद रखिएगा, आर्टिकल छः पाकिस्तान से भारत आने वाले के लिए और आर्टिकल छः भारत से पाकिस्तान जाने वाले के लिए है। इसके लिए क्या नियम बनाया गया? कहा कि जो व्यक्ति पाकिस्तान से भारत 19 जुलाई 1948 के पहले, 19 जुलाई 1948 के पहले आ गया है, वह भारत का नागरिक होगा। सिंपल सा, उसे कुछ नहीं करना है। वो कट ऑफ डेट से पहले आ गया तो उसे भारत का नागरिक मान लिया जाएगा। लेकिन जो 19 जुलाई 1948 के बाद आया, जो 19 जुलाई 1948 के बाद आया, उसे यहाँ पर छः महीना रहना होगा, यहाँ पर छः महीना रहना होगा, तब उसे भारत का नागरिक माना जाएगा। इसके साथ ही इसमें एक कंडीशन था कि उसके माता पिता या दादा दादी अविभाजित भारत में पैदा हुए हो। कंडीशन समझ रहे हैं? मतलब 15 अगस्त 1947 के पहले भारत जो अविभाजित था, उस भारतीय क्षेत्र में ही उसके माता पिता मतलब पेरेंट्स, उनके माता पिता पेरेंट्स या दादा दादी, ग्रैंड मदर और ग्रैंड फादर, ये भारतीय क्षेत्र में, अविभाजित भारतीय क्षेत्र में जन्मे हो, ये एक कंडीशन था। तो यहाँ पे क्लियर है, वो डेट कट ऑफ डेट उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस के पहले जो आ गया वो डायरेक्ट नागरिकता मिल जाएगा, जो उन्नीस सौ अड़तालीस के बाद आया उसे छः महीना यहाँ पे रहना होगा। ये अनुच्छेद छः भी क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। हम लोग आगे बढ़ते साथियों। तो अनुच्छेद सात, अनुच्छेद सात में क्या कहता है कि अगर कोई भारतीय व्यक्ति है और उसे लग रहा था, ऐसा हुआ भी था, भारतीय व्यक्ति जो थे ऐसा लग गया कि विभाजन अब होना ही है, अब भारत का विभाजन हो जाएगा, तो कुछ ऐसे लोग थे जिसे लगा कि ना पाकिस्तान क्षेत्र में ज़्यादा अच्छे से रह पाएंगे, तो उन लोगों के लिए अगर वो पाकिस्तान चले गए और पुनः फिर भारत आ जाते हैं, पाकिस्तान चले जाते हैं और पुनः भारत आ जाते हैं, और वो पाकिस्तान कब? एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद। यहाँ भी एक कट ऑफ डेट था, उस डेट को आप याद रखिएगा, एक मार्च, एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस, एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जो पाकिस्तान चला गया हो, लेकिन बाद में उसे जब पार लगा आज़ादी विभाजन के बाद, यानी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद उसे लगा कि नहीं हम भारत ही में ही अच्छे हैं, यानी हमें भारत में ही रहना चाहिए, तो उसे भारतीय नागरिक मान लिया जाएगा। लेकिन यहाँ भी शर्त क्या था, उसे छः महीना भारत में रहना होगा और दूसरा क्षमा पत्र भी देना होगा, क्षमा पत्र देना होगा और छः महीना भारत में रहना होगा, तब उसे भारत का नागरिक मान लिया जाएगा, यानी उसे माफ कर दिया जाएगा। तो वो डेट आपको यहाँ पे याद रखना है, एक मार्च, एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद। बहुत लोग चले गए थे, ये मतलब हमारे विभाजन के पहले का डेट है, मतलब हमारे आज़ादी के पहले का डेट है। एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के कट ऑफ डेट माना गया। इसके बाद जो पाकिस्तान चला गया, लेकिन आज़ादी के बाद मतलब पंद्रह अगस्त के बाद वो आ गए, तो उसे भारतीय नागरिक माना जाएगा। लेकिन ये दो कंडीशन उसको पूरा करना होगा, सिक्स मंथ और क्षमा पत्र। तो आर्टिकल सेवन भी क्लियर है, ये दोनों ही आर्टिकल सिक्स और सेवन पाकिस्तान को ध्यान में रखकर बनाया गया था, पाकिस्तान से संबंधित है। और इसका आज के डेट में कोई विशेष महत्व है क्या? बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ये अब इशू ही नहीं रहा। पाकिस्तान से ना कोई भारत आ रहा है, ना भारत से कोई पाकिस्तान जा रहा है, तो ये अब वाला सिस्टम खत्म है। ये आज के डेट में इसका कोई उपयोग देखा जाए तो नहीं है। अब पाकिस्तान की बात हो गई। अब आर्टिकल एट जो है ये ओवरऑल पूरे वर्ल्ड के लिए है, पूरे भारतवंशियों के लिए, भारतवंशियों के लिए है ये। मतलब हो गया वैसे व्यक्ति जिसके माता पिता या दादा दादी, यहाँ पे वही कंडीशन, मतलब पेरेंट्स यानी उसका वंश, उनका वंश, वंश कैसे हो गया तो माता पिता से, दादा दादी से। तो वही कह रहा है इसमें कि वैसे व्यक्ति जिनके माता पिता या दादा दादी अविभाजित भारत में पैदा हुए हो, लेकिन वह व्यक्ति भारत से बाहर रह रहा हो। जैसे बहुत सारे स्वतंत्रता सेनानी थे, जैसे कि इंडिया हाउस लंदन में श्यामजी कृष्ण वर्मा जी ने बना लिया था, और वहाँ पे बहुत सारे क्रांतिकारी रहते थे, लेकिन उनका घर तो भारत ही था, उनके माता पिता दादा दादी भारत में ही रह रहे थे। तो विभाजन के बाद, आज़ादी के बाद इन्हें भी भारतीय नागरिक माना जाएगा।
भारतीय नागरिक माना जाएगा, ये प्रावधान कर दिया। ये बेसिकली भारत के बाहर रहने वाले लोगों के लिए था, जो किसी न किसी अभियान को चलाने के लिए या किसी न किसी कार्य से उस दौर में बाहर रह रहे थे, लेकिन मूल रूप से भारत के ही थे, तो उन्हें भी भारतीय नागरिक माना जाएगा, ऐसा आर्टिकल एट में है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, भारतवंशियों को भारतीय नागरिक माना जाएगा, इस संबंध में प्रावधान किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद आठ। पाकिस्तान से संबंधित प्रावधान, पाकिस्तान से संबंधित नागरिकता के प्रावधान किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद छः और सात में। इसी तरह अनुच्छेद नौ क्या कहता है? अनुच्छेद नौ, इसे याद रखिएगा, इसमें कह रहा है सिंपल सा, यदि आप किसी अन्य देश की नागरिकता स्वीकार कर लेते हैं तो भारतीय नागरिकता आपकी समाप्त हो जाएगी। यानी आप भारत के हैं, आप भारतीय नागरिक हैं और किसी दूसरे देश में गए, आपको अच्छा लग गया और वहाँ के आप नागरिक बन जाते हैं, तो भारत की नागरिकता जो है उसी दिन से स्वतः समाप्त हो जाएगी। आप भारत के नागरिक नहीं रहेंगे जिस दिन किसी अन्य देश की नागरिकता स्वीकार कर लेते हैं। तो ये भी क्लियर है आर्टिकल नौ। अब आर्टिकल दस, आर्टिकल दस कहता है कि नागरिकता कैसे बनी रहेगी, इसके संबंध में कहा है, कहा कि नागरिकता तब तक आपकी बनी रहेगी जब तक आप कोई देश विरोधी कार्य नहीं करते हैं या कोई अन्य प्रतिकूल कार्य नहीं करते हैं जो कि संसद द्वारा बनाए गए नियमों के प्रतिकूल हो। यानी संसद को जो अधिकार है नागरिकता के संबंध में, अगर वो कोई कानून बनाती है और उस कानून के आप प्रतिकूल कार्य जब तक नहीं करते हैं या देश विरोधी कार्य जब तक नहीं करते हैं, आपकी नागरिकता बनी रहेगी, कोई आपकी नागरिकता समाप्त नहीं कर सकता है। यानी यहाँ पर एक तरह से सरकार के हाथ पर बांध दिए हैं, ऐसा नहीं कि सरकार किसी की भी नागरिकता छीन लेगी, किसी की नागरिकता समाप्त कर देगी या अपने विरोधियों की नागरिकता छीन लेगी, ऐसा नहीं कर सकती, क्योंकि यहाँ स्पष्ट कर दिया है जब तक आप संसद द्वारा बनाए गए नियमों के प्रतिकूल या देश विरोधी कार्य नहीं करते हैं तब तक आपकी नागरिकता समाप्त नहीं होगी, ऐसा अनुच्छेद दस में कहा गया है। और ये अनुच्छेद ग्यारह जो अंतिम अनुच्छेद है, इस अनुच्छेद में कहा गया है संसद को, हमारी जो संसद है, पार्लियामेंट है, वह भविष्य में नागरिकता को लेकर एक कानून बना सकती है, क्योंकि यहाँ पे विशेष जो भी आर्टिकल दिए गए, आपने ये देखा होगा किसी में नागरिकता संबंधी कोई बृहत बातें नहीं की गई है, इसमें मूल रूप से उस परिप्रेक्ष्य में बातें रखी गई है, उस परिप्रेक्ष्य में आर्टिकल बनाई गई है जो उस दौर में जरूरत था, जो उठा पटक की स्थिति थी कि भारतीय नागरिक कौन, उसके लिए एक व्यवस्था दी गई, तत्कालीन व्यवस्था भरती ये अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक तत्कालीन व्यवस्था थी तात्कालीन तात्कालिक जरूरत थी उसी को रखकर इन अनुच्छेदों को भारतीय संविधान में शामिल किया गया है। यहाँ कोई विशेष नियम नहीं दिए गए कि भारतीय नागरिकता किस प्रकार मिलेगी या किस प्रकार समाप्त होगी, ये सम, इस पर यहाँ पे कोई भी चर्चा नहीं की गई है इन अनुच्छेदों में। तो सारा अनुच्छेद क्लियर हो गया। एक बार इसको रिकॉल कर लेते हैं हम लोग। आर्टिकल फाइव क्या है? जन्म के समय नागरिक, यानी संविधान प्रारंभ के समय नागरिक कौन होंगे उसके संबंध में। संविधान जब प्रारंभ होगा उस समय नागरिक किसे मानेंगे, इससे संबंधित है हमारा आर्टिकल फाइव। आर्टिकल सिक्स किससे है? पाकिस्तान से भारत आने वाले के संबंध में, और इसके लिए कटअप क्या है? उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस। इसी तरह अनुच्छेद सिक्स हो गया। अनुच्छेद सेवन क्या है? आर्टिकल सेवन क्या है? भारत से पाकिस्तान जाने वाले, भारत से पाकिस्तान जाने वाले से संबंधित है, और उसका एक कटअप डेट था एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के जो बाद गए हैं। इसलिए आर्टिकल एट क्या है? भारतवंशियों से संबंधित है, भारतवंशियों को नागरिकता मिलेगी। आर्टिकल नाइन क्या है? अन्य देश की नागरिकता समाप्त करने पर भारत की नागरिकता स्वतः समाप्त। इसी तरह आर्टिकल टेन क्या है? आर्टिकल टेन आपकी नागरिकता बनी रहेगी जब तक आप कोई देश विरोधी या संसद द्वारा बनाए गए नियमों के प्रतिकूल कार्य नहीं करते हैं। आर्टिकल टेन भी क्लियर है। आर्टिकल इलेवन क्या है? संसद को नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार। तो ये था नागरिकता से संबंधित हमारे संविधान में क्या-क्या अनुच्छेद दिए गए हैं, इनका हम लोग डिस्कशन कर रहे थे। अब और आगे अगर इनमें कुछ विशेष जानकारी चाहिए तो देखिए यहाँ पे आपको एक नोट्स भी अवेलेबल कराया गया है, जिस नोट्स के माध्यम से आप नागरिकता के संबंध में भाग दो, भारतीय संविधान के भाग दो के अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक के सभी अनुच्छेदों को डिटेल में यहाँ पे आप पढ़ भी सकते हैं। नागरिकता सबसे पहले परिभाषित किया गया है। नागरिकता से क्या तात्पर्य है? नागरिकता से तात्पर्य राज्य की पूर्ण राजनीतिक सदस्यता प्राप्त करना, यानी आपको जब नागरिकता मिलती है तो आप देश के पूर्ण राजनीतिक सदस्य बन जाते हैं। किसी भी संप्रभु राष्ट्र में राज्य की ओर से नागरिकों को कुछ ऐसे अधिकार मिले होते हैं जो विदेशियों को नहीं दिए जाते हैं। बिल्कुल नागरिकों को कुछ विशेष अधिकार मिलते हैं जो विदेशियों को नहीं मिलते हैं। हमारे संविधान में भी मौलिक अधिकार जो है, फंडामेंटल राइट्स है, उसे हम लोग बाद में पढ़ेंगे। इसके बाद उन्हीं को पढ़ना है, भाग तीन में है हमारा फंडामेंटल राइट, भाग तीन में है। इसको हम लोग जस्ट इसके बाद अगले क्लास में उसी के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पर कुछ अनुच्छेद है जैसे पंद्रह, सोलह, उनतीस, तीस, ये पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस, ये सिर्फ किसको प्राप्त है? सिर्फ नागरिकों को ही प्राप्त है, ये विदेशियों को प्राप्त नहीं है। जबकि हम लोग देखें कुछ अधिकार विदेशियों के लिए भी है, उन्हें भी संरक्षण प्रदान करती है, तो कुछ अधिकार केवल नागरिकों के लिए है। तो अनुच्छेद पंद्रह, सोलह, उन्नीस और उनतीस और तीस, आपसे ये भी पूछा जा सकता है कौन कौन से अनुच्छेद केवल नागरिकों के लिए है, तो पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस और तीस।
इसके साथ ही नागरिकता अगर आपको मिली है तो आप इन पदों पर राष्ट्रपति हो, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल, जज, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, यहाँ पर भी आप नियुक्त हो सकते हैं। अगर आप नागरिक हैं तो आपको मतदान करने का अधिकार मिलेगा। ये नागरिकों को कुछ विशेष अधिकार दिए जाते हैं। या इसके साथ ही आप संसद या विधानमंडल का सदस्य बन सकते हैं, एमपी एमएलए बन सकते हैं। इसी प्रकार संवैधानिक उपबंध क्या क्या दिए गए संविधान में, इनके बारे में यहाँ चर्चा की गई है कि भाग दो में संविधान में नागरिकता के संबंध में प्रावधान है। किन अनुच्छेदों में? पाँच से ग्यारह तक में। कितने अनुच्छेद है पाँच से ग्यारह में? सात अनुच्छेद है जो नागरिकता से संबंधित है। इसमें क्या किया गया है? छब्बीस जनवरी मूल रूप से ये जो आर्टिकल है इसमें क्या बातें की गई है? इसमें कहा गया कि जब संविधान लागू हुआ यानी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, उस समय भारत के नागरिक कौन होंगे, इसी के बारे में विशेषकर प्रावधान दिए गए हैं। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को भारत के नागरिक कौन होंगे। इसके साथ ही जैसा कि हम लोग जानते हैं अनुच्छेद ग्यारह के तहत कहा गया है कि संसद को नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार है और इसी का उपयोग करके संसद ने उन्नीस सौ पचपन में पहली बार उन्नीस सौ पचपन में नागरिकता से संबंधित कानून बनाया। नागरिकता अधिनियम बनाया कब? उन्नीस सौ पचपन में। इसे समय समय पे संशोधन भी किया गया क्योंकि कोई भी कानून एक ही बार में कंप्लीट नहीं हो जाता है, समय को देखते हुए उस परिस्थिति के अनुसार उसमें चेंजिंग भी किया जाता है और इसी कारण नागरिकता अधिनियम उन्नीस सौ पचपन में संशोधन भी किया गया है। सबसे पहला संशोधन कब किया गया? उन्नीस सौ छियासी में। ये भी क्वेश्चन बनता है, सबसे पहला संशोधन कब हुआ नागरिकता अधिनियम उन्नीस सौ पचपन में? तो उन्नीस सौ छियासी में। फिर उन्नीस सौ बिरानवे में, दो हज़ार तीन में, दो हज़ार पाँच और दो हज़ार पंद्रह में भी संशोधन किया गया है। तो समय समय पर इसमें संशोधन भी किया जा रहा है। तो अगला क्लास जो हम लोग करेंगे इसी के बारे में पढ़ने वाले हैं। इसके साथ संविधान निर्माण के उपरांत छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास के अनुसार चार श्रेणियों के लोग भारत के नागरिक बनेंगे। कौन कौन से लोग भारत के नागरिक बनेंगे इसके संबंध में यहाँ पे बातें कही गई है। इन सारे अनुच्छेद ये हम लोग अभी देख चुके हैं। आर्टिकल फाइव क्या है, आर्टिकल सिक्स क्या है, ये सारे चीज़ को हम लोग देखे हैं। आर्टिकल सेवन क्या है, इनके बारे में भी जान चुके हैं। आर्टिकल एट क्या है, इसी तरह आर्टिकल इलेवन तक यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो आप इसे यहाँ से आराम से वीडियो को पॉज करके स्पष्ट रूप से दिख भी रहा है, आप इसका रीडिंग करके अपने जो समझ है उसे और अस्थायित्व प्रदान कर सकते हैं। तो आप देख रहे थे Exam Fighter No 1 और आज इंडियन पॉलिटी में हम लोगों ने भारतीय संविधान के भाग दो भाग दो नागरिकता के बारे में पढ़ा। कल हम लोग भाग दो से ही संबंधित जो अनुच्छेद ग्यारह है इस नागरिकता अधिनियम, तो कल हम लोग एक्ट पढ़ेंगे। संसद ने जो नागरिकता एक्ट बनाया है, एक्ट 1955, 1955 में नागरिकता से संबंधित एक बड़ा कानून बनाया है। इस कानून के बारे में कल हम लोग डिटेल पढ़ेंगे, नागरिकता अधिनियम 1955। तो उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और इसी तरह अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा और आप बिल्कुल चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें और बेल आइकन को बिल्कुल प्रेस करें, क्योंकि इससे आपको प्रतिदिन फाइव टू सेवन पी एम के बीच जो वीडियो अपलोड की जाएगी जे एस एस सी सी जी एल की, आप उसे तुरंत प्राप्त कर सकते हैं। Thank you for watching this video. धन्यवाद, शुभ।